नमस्ते, मेरा नाम है शिवम। स्वागत करता हूं आप सबका Bollywood Retro में। हाल ही में Filmfare for best actress critics का अवार्ड अपने नाम करवा चुकी एक्ट्रेस Tillotama Shome. Tillotama ने अपने एक्टिंग का लोहा सिर्फ भारत में ही नहीं, क्योंकि हाल ही में उन्हें यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है for the film Raahgir. Monsoon wedding, Qissa, Chintu का बर्थडे और हाल ही में रिलीज हुई फर। Tillotama ने अपने हर किरदार में एक छाप छोड़ दी है और आजकल तो अवार्ड पे अवार्ड लिए जा रही हैं। 26 मई से 6 जून तक चले इस फिल्म फेस्टिवल में राहगीर को दो अवार्ड मिले। बेस्ट एक्ट्रेस के साथ बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला डायरेक्टर Gautam Ghosh को। इस बात को खुद Tillotama ने हम सब के साथ शेयर किया। उन्होंने Twitter पर लिखा कि मैं अपने आप को खुशनसीब समझती हूँ कि मैंने one of the best director Gautam Ghosh और बेस्ट को actor Adil Hussain और Neeraj Kabi के साथ काम किया राहगीर फिल्म में। आगे उन्होंने लिखा कि thank you UK film festival हमें ये अवार्ड देने के लिए। राहगीर फिल्म में Tillotama Shome के साथ Adil Hussain और Neeraj Kabi भी नज़र आते हैं। ये कोई पहली बार नहीं है कि राहगीर फिल्म ने कई अवार्ड्स अपने नाम किए। इससे पहले भी राहगीर फिल्म को Busan film festival, Shanghai international film festival, Kolkata international film festival, Netherland और Cinemasia Film Festival में भी इस फिल्म को अवार्ड्स मिले हैं। जब से Tillotama ने इस बात को कंफर्म किया है तब से सारे लोग फिल्म के सभी कास्ट को बधाइयाँ दे रहे हैं। चलिए तो अब जान लेते हैं कि ऐसा क्या है राहगीर फिल्म में। आपको बता दें कि राहगीर फिल्म को Jharkhand और रांची के कई जिलों में शूट किया गया है। राहगीर फिल्म की कहानी दो ऐसे पीड़ित लोगों की है जो कि अपने रोज़ की ज़िंदगी में मजदूरी करते हैं और किसी तरह अपना पेट भरते हैं। एक महिला यानी कि Tillotama Shome, जिनके पति को लकवा मार जाता है, और दूसरे हैं Adil Hussain जो कि बिल्कुल ही बेसहारा है। दोनों ही अपने गांव से निकलकर शहर की ओर चल पड़ते हैं काम की तलाश में, और इसी तरह रास्ते में दोनों की एक दूसरे से पहचान हो जाती है। मगर लगातार हो रही बारिश के चलते उनका ये सफ़र बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों भरा हो जाता है। सड़क कच्ची है और बारिश हो रही है तो जाहिर सी बात है दिक्कत तो होगी। अब इन्हीं दिक्कतों के बीच एक मोटरसाइकिल कीचड़ में फंस जाती है और इस गाड़ी के ड्राइवर है Neeraj Kabi, जो कि अपनी गाड़ी को कीचड़ से निकालने के लिए इन दोनों की मदद मांगते हैं। उनके मोटरसाइकिल पर दो बीमार बुजुर्ग लोग हैं जिन्हें अगर समय से अस्पताल नहीं पहुंचाया गया तो उनकी जान भी जा सकती है। तो एक तरफ फर्व है और दूसरी तरफ पेट की भूख। अगर इन दोनों ने इस मोटर बाइक वाले की मदद करने में समय गुजारा तो इन्हें शहर में काम नहीं मिलेगा। कुल मिलाकर फिल्म हमें इस बात का ज्ञात करवाती है कि इस मतलबी दुनिया में आज भी इंसानियत कहीं ना कहीं जिंदा है।
तो ये थी Raahgir फिल्म की कहानी। आपको बता दें कि इस फिल्म के डायरेक्टर Gautam Ghosh को अपने बंगाली फिल्मों के लिए जाना जाता है। उन्हें पहले ही दो नेशनल अवार्ड से नवाजा जा चुका है। Gautam Ghosh की लास्ट हिंदी फिल्म रिलीज़ हुई थी 2007 में, जिसमें नाना पाटेकर और रेखा थे। फिल्म का नाम था यात्रा। और साथ ही साथ फिल्म की लीड एक्ट्रेस Tillotama Shome की हाल ही में रिलीज़ हुई फिल्म फर अगर आपने नहीं देखी हो तो उसे भी देख लें। आपको बता दूं कि Raahgir फिल्म को अभी ऑफिशियली इंडिया में रिलीज़ नहीं किया गया है। अभी इस फिल्म को सभी बड़े फिल्म फेस्टिवल्स में दिखाया जा रहा है। तो इस फिल्म को देखने के लिए आपको और मुझे ज़रा सा इंतज़ार करना होगा। तो मेरा नाम है शिवम, आप देख रहे हैं Bollywood Retro. वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कुछ कहना हो तो कमेंट करें। Take care, bye bye.